अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी family physician doctor Kausar health care channel से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग सब अच्छी सेहत में होंगे। आज का हमारा टॉपिक है iron deficiency anemia. वैसे तो एनीमियाज कई तरह के होते हैं, लेकिन जो पूरी वर्ल्ड में कॉमन है और हमारे मुल्क में भी बहुत ज़्यादा कॉमन है वो iron deficiency anemia है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन होती है और हीमोग्लोबिन का काम ये होता है कि ये ऑक्सीजन जो है वो हमारे पूरी बॉडी को सप्लाई करती है और iron जो है वो हीमोग्लोबिन बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। iron की अगर डेफिशिएंसी होगी तो हमारे अंदर हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी। iron की जो डेली रिक्वायरमेंट्स हैं वो वन मिलीग्राम पर डे के हिसाब से ज़रूरी होती हैं, लेकिन pregnancy में ये रिक्वायरमेंट्स दो से तीन गुना ज़्यादा हो जाती हैं। वो क्यों कि pregnancy में हमारा पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम एक्सपैंड करता है और जिसमें प्लाज्मा वॉल्यूम भी ज़्यादा हो जाता है और रेड ब्लड सेल्स भी ज़्यादा होते हैं। अब रेड ब्लड सेल्स को बनाने के लिए iron जो है वो बहुत ज़रूरी है, इसलिए अगर iron की डेफिशिएंसी होगी तो ये anemia ज़रूर होगा। अब iron की डेफिशिएंसी कैसे हो सकती है? वो इस तरह से कि या तो हम अपना खुराक जो है उसके अंदर iron जो है वो बहुत कम ले रहे हैं, यानी ऐसे फूड्स जिनके अंदर iron होता है वो हम कम ले रहे हैं। और कुछ हमारे मुल्क में ये भी मसला है कि पावर्टी इतनी ज़्यादा है कि बहुत सारे लोग ऐसे फूड्स अफोर्ड भी नहीं कर सकते। इसके अलावा जो अगर हमारा इंटेक ठीक है तो हमारी जो अब्जॉर्प्शन है iron की उसमें भी कोई मसला हो सकता है जिसकी वजह से डेफिशिएंसी हो जाती है। मसलन सीलियक डिज़ीज़ है, उसमें अब्जॉर्प्शन कम हो जाती है, या किसी को हुकवर्म्स हैं उसकी वजह से भी iron की डेफिशिएंसी हो सकती है। एक और कॉज जो iron की डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा करती है वो है ब्लीडिंग। अब ब्लीडिंग जो है वो इंटरनल भी हो सकती है और एक्सटर्नल भी हो सकती है। इंटरनल ब्लीडिंग जो है वो कई तरह के जो स्टमक अल्सर्स हैं उनमें हो सकती है, या कोई रेगुलर पेन किलर्स ले रहा है उसमें भी ब्लीडिंग हो सकती है। और इसी तरह से ख़वातीन में जो ब्लीडिंग की सबसे बड़ी वजह है वो मेनोरेजिया है, यानी माहवारी का ज़्यादा आना।
तो वो क्यों हो सकता है कि किसी को फाइब्रॉइड्स हैं, एंडोमेट्रियोसिस है या कोई हार्मोनल इम्बैलेंस है जिसकी वजह से ब्लीडिंग ज़्यादा होती है। अगली जो सबसे बड़ी वजह है iron deficiency की वो है रिपीटेड pregnancy, यानी कुछ ख़वातीन में तकरीबन एक एक साल के बाद बच्चे पैदा हो रहे होते हैं और उसके बाद वो ब्रेस्ट फीडिंग भी करवाती हैं, जिससे उनका iron का स्टोर बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। और बहुत सारे बच्चे जो हैं वो रेगुलर जाके ब्लड डोनेशंस देते हैं और बाज़ दफ़ा इतनी ज़्यादा डोनेशन देने से iron की डेफिशिएंसी हो जाती है। अब देखना ये है कि iron की डेफिशिएंसी जब ऐसी ख़ातून में होगी जो प्रेग्नेंट भी होगी तो उसके अंदर क्या क्या सिम्टम्स जो है ना वो आ सकते हैं। उसके अंदर हेडेक हो सकती है, इरिटेबिलिटी हो सकती है, उसका जो मूड है वो लो रह सकता है, उसकी उसको ब्रेथलेसनेस हो सकती है यानी सांस फूलना, उसको पेल्पिटेशन हो सकती है, दिल की धड़कन यानी वो ज़्यादा महसूस करेगी। इसी तरह से हाथ पाँव का ठंडा होना भी कंप्लेन करेगी और उसके नेल्स ब्रिटल हो सकते हैं, कंजक्टाइवा पेल हो सकता है और उसकी स्किन भी पेल जो है वो नज़र आ सकती है। और इसी तरह से मदर जो है उसकी प्रीमेच्योर डिलीवरी हो सकती है, बेबी का बर्थ वेट लो हो सकता है और अगर खुदा न खास्ता कोई pregnancy में या डिलीवरी में कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशन आ गई ब्लीडिंग जैसी तो मदर की जान को भी ख़तरा हो सकता है। जब बच्चा पैदा होता है वो भी एनीमिक होता है और उसको जो है रिपीटेड इन्फेक्शंस हो सकते हैं, उसका वेट कम होता है। अगर खुदा न खास्ता उसको काउज़ मिल्क पे लगा दिया तो काउज़ मिल्क जो है वो डेफिशिएंट होता है iron में, तो उसके अंदर और कमी होती जाएगी और लेटर ऑन उसकी मेंटल डेवलपमेंट इफ़ेक्ट हो सकती है, उसकी जो वैसे ग्रोथ उसकी इफ़ेक्ट हो सकती है, तो बच्चा जो है वो भी काफ़ी हद तक अफेक्ट होगा। अब आपने करना क्या है कि आपको जैसे ही पता चले कि भी हमल है तो एक तो आप फ़ौरन अपनी anti-natal विज़िट जो है ना वो करें ताकि डॉक्टर आपके टेस्ट शुरू में ही कर ले और पता चले कि अगर जो है हीमोग्लोबिन कम है तो आपको उसकी दवाई दी जा सके। और दूसरा ये है कि आपको जो अपनी डाइट है pregnancy में वो बहुत अच्छी रखने की ज़रूरत है, यानी ऐसी चीज़ें जिसके अंदर iron हो, मसलन रेड मीट है, बीन्स हैं और एग्स हैं, फ्रूट हैं, फोर्टिफाइड सीरियल्स हैं। फ्रूट में आप एप्पल है, डेट्स हैं और ड्राइड फ्रूट्स हैं, ये सब आप अगर उसमें इंक्लूड करें अपनी डाइट में तो iron की डेफिशिएंसी भी काफ़ी हद तक कम हो सकती है। ड्रग की सूरत में डॉक्टर आपको ओरल iron प्रिस्क्राइब करते हैं और बाज़ कुछ ख़वातीन कंप्लेन करती हैं कि वो टॉलरेट नहीं कर सकती, तो उसके लिए फिर iron की इन्फ्यूजन्स जो हैं वो भी मौजूद हैं। लेकिन अगर आप एक लेटर स्टेज पे बग़ैर कोई चेकअप करवाए डॉक्टर के पास जाएंगी और आपको हीमोग्लोबिन बहुत कम होगा तो उस वक्त आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन के साथ ही इलाज किया जाएगा iron पूरा करने के लिए। तो इसलिए बर वक्त जो है इसकी ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है। Pregnancy में आप अपना anti-natal चेकअप रेगुलरली ज़रूर करवाइएगा। अगर आपको anti-natal चेकअप्स के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो उसके बारे में मेरी वीडियो मौजूद है, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी मालूमाती होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।